नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रेखा, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको पुष्य नक्षत्र की महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली हूं। अब की बार यह नक्षत्र आपको देखने को कब मिलेगा, इसका शुभ मुहूर्त आपको इसी वीडियो के नीचे एक कमेंट पिन किया हुआ आपको मिलेगा, तो शुभ मुहूर्त आप उसमें से देख लें। जैसा कि वैदिक ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र होते हैं, इन्हीं में से आठवें स्थान पर पुष्य नक्षत्र आता है, जो अपने आप में बेहद शुभ एवं कल्याणकारी नक्षत्र होता है। इसीलिए इसे नक्षत्रों का सम्राट भी कहा गया है। गुरुवार के दिन नक्षत्र पड़ने पर यह गुरु पुष्य नक्षत्र और शनिवार के दिन नक्षत्र पड़ने पर यह शनि पुष्य नक्षत्र के नाम से आप जानते हैं। और इसी तरह रविवार के दिन नक्षत्र पड़ने पर रवि पुष्य नक्षत्र के नाम से आप इसे जानते हैं। तीनों ही नक्षत्र अपने आप में बेहद ही शुभ एवं कल्याणकारी नक्षत्र हैं। अगर यह नक्षत्र बुधवार या शुक्रवार के दिन पड़े तो इस नक्षत्र में आप कोई भी नया कार्य शुरुआत ना करें, कोई सामान आप ना खरीदें, क्योंकि बुधवार और शुक्रवार के दिन पड़ने वाले नक्षत्र को उत्पातकारी नक्षत्र भी कहा गया है। अगर आप इन दो नक्षत्रों में आप कोई भी किसी कार्य की शुरुआत करते हैं तो उस कार्य में आपको सफलता नहीं मिलती है। अगर आप गुरुवार, रविवार और शनिवार के दिन जब गुरु पुष्य नक्षत्र होता है, अगर आप किसी कार्य की शुरुआत करते हैं तो आपको 100% सफलता मिलती ही मिलती है, ऐसा शास्त्रों में वर्णन किया गया है। आप आज के दिन कोई भी खरीदारी कर सकते हैं। आप आज के दिन सोना खरीद सकते हैं, चांदी खरीद सकते हैं। इसके साथ ही आप मकान, दुकान, श्रृंगार का सामान या कोई भी वाहन अगर आप काफ़ी दिनों से खरीदने की सोच रहे हैं तो आज के लिए यह नक्षत्र आपके लिए बेहद ही शुभ एवं कल्याणकारी नक्षत्र होगा। इस नक्षत्र में की गई खरीदारी आपको आपके भविष्य में हजार गुना अधिक लाभकारी और मुनाफा देने वाली होती हैं। काफ़ी लोग इस नक्षत्र का बेसब्री से इंतजार करते हैं और किसी भी वाहन को खरीदने के लिए, किसी भी सोने चांदी का आभूषण खरीदने के लिए वो इस नक्षत्र का इंतजार भी करते हैं। और आपको यह नक्षत्र एक साल में केवल 2 या 3 बार ही देखने को मिलता है। काफ़ी लोग इस नक्षत्र में पवित्र पौधों की चमत्कारी जड़ को भी धारण करते हैं। अगर आप भी जड़ को धारण करने की सोच रहे हैं तो यह नक्षत्र आज के दिन आपको देखने को मिल रहा है। आज के दिन आप इस जड़ को धारण करके अपनी किसी भी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं, चाहे वो आपकी कोई भी ऐसी इच्छा हो जो काफ़ी दिनों से पूरी नहीं हो रही है, चाहे वो धन को लेकर है, विवाह को लेकर है, संतान को लेकर है या किसी नौकरी या व्यवसाय को लेकर है। अगर आप इस जड़ को अभिमंत्रित करके उसे अपने बाजू पर धारण करते हैं तो निश्चित तौर से आपकी वह मनोकामना पूरी होती है। आप चाहें तो केले के पौधे की जड़ को धारण कर सकते हैं या फिर शंख पुष्पी की जड़ को भी आप धारण करके अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं। जब भी आप इन जड़ों को धारण करें तो एक दिन पहले या 2-4 घंटे पहले ही इस जड़ को निमंत्रण अवश्य देकर आएँ और इस शुभ मुहूर्त पर ही आप इस जड़ को अपने घर पर लाएं। घर पर लाने के बाद इस जड़ को शुद्ध जल से, गंगा जल से, कच्चे दूध से धुलकर अपने पूजा घर के मंदिर में इस जड़ को अभिमंत्रित करें। हल्दी, कुमकुम, रोली, अक्षत, धूप दीप देकर किसी भी गणेश जी के, विष्णु जी के, लक्ष्मी जी के 108 बार मंत्रों का जाप करके आपको इस जड़ को अभिमंत्रित करना है। अब आप इस मुहूर्त में जब इन मंत्रों का आप जाप करेंगे तो अपने आप में ही एक बार मंत्र का किया गया जाप आपको हजारों गुना ज़्यादा अधिक फल देगा। अगर आप 108 बार इन मंत्रों का जाप कर लेते हैं तो समझ लीजिए एक बार मंत्र के जाप से ही आपको हजार गुना ज़्यादा मंत्र जाप करने का फल मिलता है। इतना करने के बाद आपको पीले कपड़े में लपेटकर, चांदी या सोने के ताबीज में लपेटकर आपको इस जड़ को अपनी बाजू में या गले में धारण कर लेना है। जो आपकी इच्छा है, जो आपकी मनोकामना है वो बोलकर निश्चित तौर पर आप ऐसा करके देखिए, 3 महीने के अंदर आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। और जब स्त्रियों को मासिक धर्म आ जाए, आपको पता है कि इतनी तारीख को आएगा, तो इस जड़ को निकालकर पहले से ही अपने घर के मंदिर में रख दें और 5-7 दिन बाद जब भी आप अपना सर धोकर पूजा करने के योग्य हो जाएं, उसको धूप दीप गंगा जल के छींटे देकर आप फिर से उस जड़ को पहन लें। निश्चित तौर पर 3 महीने के अंदर किसी भी मनोकामना के लिए अगर आप इस विधि से इस जड़ को धारण करते हैं तो निश्चित तौर पर आपकी मनोकामना पूरी होती है। पुष्य नक्षत्र में माता लक्ष्मी जी की आराधना करने का भी विशेष महत्व है। आप आज के दिन तुलसी जी में भगवान विष्णु जी के और दरवाजे के समीप अगर आप घी का दीपक प्रज्वलित करते हैं माता लक्ष्मी जी का आह्वान करके, तो निश्चित तौर पर आपके धन धान्य के भंडार हैं वो भर जाते हैं और माता लक्ष्मी जी की स्थायी रूप से कृपा आपको देखने को मिलती है। आज के दिन जितना आपसे बनता है माता लक्ष्मी जी के मंत्रों का आप जाप अवश्य करें। शास्त्रों में ऐसा वर्णित है कि एक बार किए गए मंत्र का जाप आपको हजार गुना अधिक लाभ देता है। आज के दिन आप विष्णु सहस्त्रनाम, गजेंद्र मोक्ष का पाठ, माता लक्ष्मी जी के श्री सूक्त का पाठ, कनक धारा स्तोत्र का पाठ जितना आपसे बनता है उतना आप अवश्य करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की स्थायी रूप से कृपा आपको देखने को मिलती है। गुरु बृहस्पति देव के मंत्र का जितना आपसे बनता है उतना आप जाप अवश्य करें। ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः, या फिर देवानाम च ऋषीणाम च गुरु कांचनम सन्निभम बुद्धिभूतम त्रिलोकेशम तम नमामि बृहस्पतिम। बृहस्पति देवता के जितने मंत्रों का आप जाप करेंगे उतना ही आपका गुरु ग्रह मजबूत होगा। अगर आपका गुरु ग्रह मजबूत होगा, माता लक्ष्मी जी की स्थायी रूप से कृपा आपके घर और परिवार पर बनी रहेगी। संतान, विवाह, नौकरी की ऐसी कोई भी समस्या आपके जीवन में आपको देखने को नहीं मिलेगी। आज के दिन गुड़ और मीठी रोटी गौ माता को अवश्य ही खिलानी चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक समस्याएं खत्म होती हैं। guru pushya yog में अगर आप केले के जड़ को धारण करते हैं या शंख पुष्पी की जड़ को धारण करते हैं तो लाखों रुपए के पुखराज, माणिक रतन, नीलम से भी ज़्यादा बेशकीमती ये जड़ें आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी करती हैं। और एक बार इन जड़ों को धारण करके देखिए, आपको आपके भविष्य में लाभ अवश्य मिलेगा। जिस तरह से गुरु पुष्य नक्षत्र में ये सभी मांगलिक कार्य, शुभ कार्य आपको करने से बढ़ोतरी होती है, तो उसी तरह से कुछ ऐसे कार्य हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में आपको दुष्परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। जैसा मैंने पहले आपको बताया कि इस पुष्य नक्षत्र में विवाह सगाई जैसे मांगलिक कार्यों को आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए। दूसरा है कि आज के दिन आपको न तो किसी से उधार लेना चाहिए, न ही आज के दिन आपको किसी से उधार देना चाहिए। और जिस तरह से खरीदी हुई वस्तु का हजार गुना अधिक आपको आपके भविष्य में लाभ देखने को मिलता है, उसी तरह से पुष्य नक्षत्र में बेची हुई वस्तुओं का हजार गुना अधिक नुकसान आपको देखने को मिलता है। तो भूल कर भी आज के दिन आप अपने घर से किसी भी वस्तु को ना बेचें। आज के दिन किसी जड़ी बूटी को धारण करें, किसी परीक्षा में, किसी नौकरी में अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आज के दिन आप जितना बनता है भगवान विष्णु के, माता लक्ष्मी जी के मंत्रों का जाप करें, किसी वाहन को खरीदें, सोना चांदी को खरीदें, निश्चित तौर पर आपको सफलता है वो देखने को मिलेगी। और आशा करती हूँ कि यह वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी होगा। अगर आप मेरी वीडियो पर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरा आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि पूजा पाठ, व्रत त्योहार की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप देख पाएँ सबसे पहले।
वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। माता लक्ष्मी जी की कृपा हम सब पर यूं ही बनी रहे। बोलिए जय माँ लक्ष्मी।